आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमें इस क्वेश्चन में बोला है the ratio of fundamental frequencies of an open organ pipe and a closed organ pipe. यहाँ पे क्लोज्ड का स्पेलिंग गलत लिखा हुआ है। Of same length at same temperature is. तो हमें यहाँ पे क्या है, दो ऑर्गन पाइप्स गिवन है, एक क्लोज्ड एक ओपन है और दूसरा आपका क्लोज्ड है, और हमें उनके fundamental frequencies का रेशियो पूछा है। तो चलिए सबसे पहले हम डायग्राम बना लेते हैं। लेट से ये आपका क्या है, ओपन organ pipe है, और यहाँ पे जो ये वाला पाइप है ये आपका एक closed organ pipe है, राइट। दोनों का लेंथ आपको आ, सेम गिवन है, तो लेंथ हम मान लेते हैं कि दोनों का लेंथ जो है वो स्मॉल एल है। यहाँ पे भी जो लेंथ है वो आपका स्मॉल एल है। तो जो ओपन organ pipe है उस केस में क्या होगा कि आपका ओपन एंड पे एक एंटी नोड बनेगा, देन मिड पे एक नोड बनेगा, एंड फाइनली आपका जो दूसरा ओपन एंड है वहाँ पे भी एक एंटी नोड बनेगा। तो सिचुएशन आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। ये हो गया, यहाँ पे एक एंटी नोड, देन यहाँ पे नोड, देन यहाँ पे एक एंटी नोड। अब आपको पता है कि एक नोड और एक नोड और एंटी नोड के बीच में जो डिस्टेंस होता है लेमडा के टर्म्स में, यानी वेवलेंथ के टर्म्स में, वो होता है हमारा लेमडा बाई फोर। सो यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ है वो हो जाएगा आपका lambda divided by four, and यहाँ इस नोड से लेके इस वाले एंटी नोड तक का जो लेंथ है वो भी हो जाएगा आपका लेमडा डिवाइडेड बाई फोर। अब अगर हम closed organ pipe की बात करें तो क्लोज्ड एंड पे बनेगा नोड, एंड जो ओपन एंड है वहाँ पे बनेगा एंटी नोड। तो सिचुएशन कुछ आपको इस तरह से दिखेगी। अब आपको यहाँ पे पता है कि नोड से एंटी नोड के बीच का जो लेंथ है वो आपका होगा लेमडा बाई फोर, राइट। अब हमें फ्रीक्वेंसीज पूछा है, fundamental frequencies. तो इस केस में जो आपका लेंथ है L, that is equals to lambda by two हो जाएगा। फर्स्ट केस में L equals to lambda by four plus lambda by four, जो कि आपका होता है लेमडा बाई टू, राइट। और जो दूसरा केस है उसके अंदर जो हमारा एल है length, that is equals to lambda by four, right. यहाँ पे जो लेमडा है उसको मैं लेमडा डैश बोल देता हूँ, तो ये आपका हो गया L equals to lambda dash by four. तो यहाँ से जो आपका लेमडा है वो हो जाएगा टू टाइम्स एल, और जो लेमडा डैश है वो हो जाएगा फोर टाइम्स एल। अब हमें fundamental frequency फाइंड करना है, तो fundamental frequency के लिए क्या होगा कि जो हमारा फ्रीक्वेंसी होता है F, that is equals to velocity divided by wavelength lambda. So first case के अंदर क्या होगा, जो मेरा fundamental frequency होगा एफ वन बोल देता हूँ उसको, वो हो जाएगा velocity v divided by lambda. तो लेमडा का वैल्यू है यहाँ पे टू एल, सो ये हो जाएगा यहाँ पे टू एल। और जो एफ टू है closed organ pipe के लिए वो हो जाएगा आपका v velocity divided by lambda, lambda dash. तो लेमडा डैश का वैल्यू यहाँ पे आपका four L, so lambda dash का वैल्यू यहाँ पे है four L put कर दीजिए। अब हमें फाइंड करना है F one divided by F two. तो जब आप F one divided by F two find करेंगे तो वी से वी आपका कैंसिल हो जाएगा और ये बचेगा आपके पास four L divided by two L, L से एल कैंसिल हो जाएगा तो ये बचेगा आपके पास टू डिवाइडेड बाई वन। यानी कि आपका एफ वन और एफ टू का जो रेशियो है that is equals to two is to one. तो जो आपका ऑप्शन वन है यहाँ पे टू इज टू वन, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you and good luck.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।